नमस्ते सुधांशु सर, कैसे हैं?
नमस्ते, बिल्कुल ठीक हैं और आपसे फिर मुलाकात हो रही है आज दिल्ली में।
हाँ, पुनः Vaad में आने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
नहीं नहीं, it's my pleasure.
आ, तो अभी हमने पिछले एपिसोड में Train 18 की पूरी कहानी और क्या-क्या चैलेंजेस आए, क्या-क्या दिक्कतें थी जो आपने सोल्व की और 18 महीने में Train 18 बनाई और क्या उसके बाद हुआ उस पर चर्चा की थी।
जी जी जी
और ये भी बात हुई थी कि कैसे 400 train का जो प्रॉमिस किया है आ, सरकार ने, वो कैसे हो सकता है।
जी जी जी
तो उस पे क्या नया अपडेट है, क्योंकि ये 200 लगभग train का Tender ऐसा निकलने की बात आई है।
हाँ जी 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 जी। आ, तो आपको याद होगा मैंने मैंने जो कहा था उस समय कि भाई 400, जैसे आपने कहा भाई 400 बन पाएंगी तीन साल में, मैंने कहा बिल्कुल नहीं बन पाएंगी, लेकिन ये इम्पोर्टेंट नहीं है, 400 कैसे बनेंगी ये ज़्यादा इम्पोर्टेंट है।
हम्म।
तो दो तीन चीज़ें अब क्लियर हुई हैं। एक तो ये 400 नहीं है, ये एक्चुअली 400 प्लस 104 यानी 504 की बात है।
अच्छा, ये कैसे?
104, जी देखिए 104 तो वो जो ऑलरेडी जिसके लिए मोर और लेस ऑर्डरिंग कंप्लीट हो गई है और ये रेलवे की फैक्ट्रीज में बनेंगी।
आईसीएफ Chennai.
जी, ज़्यादा जैसा मैंने सुना है आईसीएफ Chennai में बनेंगी और कुछ शायद एमसीएफ और आरसीएफ में बने। पहले तो बात थी कि 50% आईसीएफ, 25% यहाँ, बाकी दोनों में 25-25, लेकिन अभी शायद रेलवे बोर्ड की थिंकिंग थोड़ी बदली है और मैं भी वही कहता रहा हूँ कि पहले आईसीएफ को कंसोलिडेट करने दीजिए।
हम्म।
तो मेरे ख्याल से ज़्यादातर इन 104 से की आईसीएफ में बनेंगी, कुछ हो सकता है एमसीएफ आरसीएफ में बने बाद में। 400 जो अनाउंस हुआ वो अलग से लिया है इन लोगों ने और उसमें एक 200 train का Tender ऑलरेडी अनाउंस हो गया है और जो मैंने सुना है कि एक 200 का और आने वाला है। पहला 200 जो अनाउंस हो चुका है उसका मॉडल है स्टेनलेस स्टील ऑब्लिक एल्यूमिनियम। अब देखिए स्टेनलेस स्टील ऑब्लिक एल्यूमिनियम में स्टेनलेस स्टील ही आने की ज़्यादा चांस है, because आप किसी से कहिए कि मुझे सोना दे दो या चांदी दे दो, लेकिन ऑर्डर एल वन को ही देंगे तो <laughs> सोने वाले के आने की चांस कितनी है आप समझ सकते हैं। खैर उतना बड़ा डिफरेंस नहीं है, कुछ लोग एल्यूमिनियम के साथ भी कोट करेंगे और शायद ऑर्डर भी पाएं, मैं कह नहीं सकता अभी। इसका मॉडल ये है कि 120 लाटूर में बनेंगी।
अच्छा,
लाटूर नया कारखाना बनाया है जो अभी कमीशन पूरा नहीं हुआ है, पर फैसिलिटीज सब लग गई हैं।
तो ये सरकारी है?
जी बिल्कुल सरकारी है।
अच्छा,
इसका नाम शायद इन्होंने रखा है मराठवादा M R C F, railway coach factory, M R C F, और 80 आई सी एफ में बनेंगी।
ठीक है।
और अगला जो 200 आ रहा है उसमें 80 शायद लाटूर में बनेंगी और 120 आई सी एफ में। इसका मॉडल कुछ कुछ Train 20 के जिस Tender की बात की थी हम लोग ने उससे मिलता जुलता है, यानी कि जो भी होगा कॉन्ट्रैक्टर वो आके आईसीएफ की प्रेमिसेस में ही train बनाएगा।
हम्म।
और ये इसलिए Train 20 में हम लोगों ने रखा था कि बजाय Transfer of Technology के अगर साथ मिल के कॉन्ट्रैक्टर का स्टाफ, जो भी मैन्युफैक्चरर जिसको ऑर्डर मिलता है, और आईसीएफ का स्टाफ मिल के बनाएंगे तो आईसीएफ का स्टाफ बहुत अच्छा सीखेगा। और सिर्फ बनाने का नहीं, मैंने तो कहा था डिज़ाइन भी साथ करेंगे। अब इसमें क्या होगा मैं नहीं जानता। अब चैलेंज इसमें ये आएगा कि शायद इन लोगों ने ऐसा लिखा है, पूरा डॉक्यूमेंट डिटेल में तो नहीं पढ़ा मैंने, कि एक certain level of man power आपको पेमेंट करके आईसीएफ से लेना होगा। वो कुछ है शायद पॉइंट टू पर कोच,
अच्छा।
और उसकी इन्होंने जो वो उसकी वैल्यू रखी है जो पे करना होगा साठ हज़ार पर टेक्नीशियन एंड अस्सी हज़ार पर सुपरवाइज़र।
हम्म।
अब देखिए रियलिटी आज ये है, गलत या सही में नहीं जाऊंगा मैं, कि साठ हज़ार से कम में प्राइवेट सेक्टर में टेक्नीशियंस अच्छे मिल जाते हैं जो कि सरकारी आदमी से ज़्यादा काम करते हैं। तो ये पॉइंट टू पर कोच, और बहुत डिटेल देखिए, हो सकता है मैं कुछ गलत भी बोल जाऊं क्योंकि मैंने पूरा डॉक्यूमेंट ठीक से पढ़ा नहीं है। ये अगर आप एक कंडीशन लगाएंगे तो ये एक डिटरेंट होगा। इससे अच्छा ये रहता कि आप आईसीएफ का स्टाफ फ्री प्रोवाइड करिए और उसके हिसाब से लोग कोट करें। इसमें आखिर वो अगर पॉइंट टू के लिए आप आपको पैसा देगा तो वो अपनी बिड में ही डालेगा ना, वो अपने घर से तो पैसा देगा नहीं।
हम्म।
तो ये मेरी बहुत समझ में नहीं आया कि जो आप स्टाफ प्रोवाइड करेंगे बनाने के लिए उसका आप पेमेंट क्यों मांग रहे हैं। भाई आपका तो मंशा तो ये है ना कि वो भी सीख जाए। बाकी इसमें पैंतीस साल की मेंटेनेंस भी है जो Train 20 में नहीं थी, यानी पैंतीस साल तक जो कॉन्ट्रैक्टर है वही मेंटेन भी करेगा, रेलवे की फैसिलिटी को अपग्रेड करके अपने पैसे से वहाँ मेंटेन करेगा, और इसमें भी कुछ रेलवे स्टाफ लेने की बात है।
हम्म।
अब ये मॉडल पहली बार ट्राई हो रहा है तो कैसा रहेगा बहुत अच्छा नहीं कह सकता मैं। सिमिलर एक Tender डीएमआरसी ने किया था लीजिंग का, तो वो तमाम वजहों से फेल हो गया था जी, वो, वो नहीं हो पाया था।
दिल्ली Metro ने।
तो इसमें बड़ा केयरफुल रहना होगा। प्री बिड मीटिंग है शायद इसी महीने में, और ये जो वुड बी बिडर्स हैं उनकी कंसर्न्स को अच्छी तरह से एड्रेस करना पड़ेगा अगर आप चाहते हैं कि ये Tender सक्सीड करे।
हम्म।
अच्छा, इसमें दो व्यूज़ हैं।
एक तो हम लोग ने जो इन्विसेज किया था कि ये इस तरह से आके यहीं बनाएगा तो हमारे लोग सीख जाएंगे, और आखिरी train, तब तो सिर्फ पंद्रह train की बात थी मेरे ख्याल से, पंद्रहवीं train बनाते बनाते पूरा काम आईसीएफ का स्टाफ करेगा, तो सोलहवीं जो बनानी होगी उसमें फिर कॉन्ट्रैक्टर के आदमियों की ज़रूरत नहीं रह जाएगी।
हम्म।
अब जो मॉडल बनाया, अब देखिए कहाँ पंद्रह train और कहाँ एक सौ बीस और अस्सी train, और तीन चार साल तक काम चलेगा ये। तो ये कुछ कुछ ऐसा लगता है कि Privatisation की तरफ झुकाव है सरकार का, बिना डिक्लेयर किए।
वो कैसे रियलाइज होगा?
अगर ये पहले इन्होंने कहा कि कॉरपोरेटाइज करेंगे सारी रेलवे की प्रोडक्शन यूनिट्स, लोको कैरेजेस और एक चक्के की है, सात सात हैं शायद यूनिट, उनको एक, जैसे चाइना में सीआरआरसी है उस पैटर्न में एक कॉरपोरेशन बना देंगे, और एमसीएफ से पायलट शुरू होना था। इस अनाउंसमेंट को हुए तीन साल से ज़्यादा हो गया। ये हंड्रेड डे डे प्लान में था सरकार की जब 2019 में आई थी, नहीं हुआ।
हम्म।
ज़रूर इसलिए नहीं हुआ कि इनको लगा कि शायद इसमें बड़ा ऑपोजिशन आएगा और बात होगी कि आप रेलवे प्राइवेटाइज कर रहे हो। तो अब ये एक तरह से कहा जाए धीरे धीरे विदाउट डिक्लेयर किए Privatisation की तरफ नज़र है सरकार की in a seven year plan. Seven year मतलब 2024 में तो सरकार ये आएगी ही, सब लोग मान रहे हैं।
हम्म।
पाँच साल और ये दो साल, ये सात साल के प्लान में ये है कि धीरे धीरे जितनी एक्टिविटी प्राइवेटाइज हो जाए वो अच्छा है। और मैं इसको बहुत बुरा भी नहीं मानता, मैं चाहता हूँ कि मेरे हिसाब से प्राइवेट और पब्लिक का एक मिक्स होना चाहिए। ऐसा भी नहीं होना चाहिए कि पब्लिक सेक्टर को आप इतना डिसेबल कर दीजिए कि वो इस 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 हाँ निकल ही जाए इससे, वो बड़ा ट्रेड केयरफुली ट्रेड करना होगा।
अल्टरनेटिव ना दे पाए।
तो अब इसमें यही है कि ये जो स्टाफ की ट्रेनिंग होगी, किस तरह से वो काम करेंगे, अगर आप उनको पेड ढंग से कॉन्ट्रैक्टर को दे रहे हैं तो वो एक डिटरेंट जैसा मैंने कहा, और उसमें क्या ये चीज़ रियलाइज़ होगी, और एक ही प्रेमिसेस में प्राइवेट और पब्लिक दोनों कैसे चल पाएंगे लॉन्ग टर्म में। मुझे नहीं लगता अभी सरकार ने भी इतना इसके बारे में सीरियसली सोचा है, आ, क्योंकि एविडेंस बताती है। देखिए अंग्रेजी में कहते हैं लुक बिफोर यू लीप, कुछ करने से पहले चारों ओर देख लो।
हम्म।
तो इस सरकार ने बहुत अच्छे अच्छे कदम भी उठाए, लेकिन अक्सर ये ये लीप पहले कर जाते हैं, लुक बाद में करते हैं। तो जैसे आईआरएमएस था, वो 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 लुक आफ्टर यू लीप ही था। इसमें भी आरएमएस, वो जो इंडियन रेलवे मैनेजमेंट सर्विस की बात इन्होंने कर दी, आ, मैं भी उसके फेवर में था जब सर्विस में था, लेकिन जिस तरह से किया गया है वो, उसमें सवाल हैं, क्योंकि अब अब बात थोड़ी बदल गई, लेकिन दो मिनट उस पर भी बता दूं।
ये क्या है आईआरएमएस? अच्छा। हम्म।
वो अब ये है कि ये कॉमन सर्विस हो गई और इसमें कोई इंजीनियर्स ही आएंगे ज़रूरी नहीं है, तो को, कोई दिक्कत नहीं है, because allied services आज की जो है हमारे उसमें नॉन इंजीनियर्स आते ही हैं, वो ठीक भी है।
हाँ।
लेकिन अब इसमें दिक्कत ये आएगी कि जो नॉन इंजीनियर्स हैं जो उनको अगर आप मान लीजिए असिस्टेंट इंजीनियर बनाते हैं ट्रैक का या ए डब्ल्यू एम बना देते हैं वर्कशॉप का, तो उनको वहाँ काम कराने में बहुत दिक्कत आएगी, क्योंकि वो एकदम प्योरली इंजीनियरिंग का काम है।
अच्छा।
अब कोई इंग्लिश लिटरेचर या संस्कृत पढ़ के आए उसके लिए दिक्कत आएगी, उसकी अपनी एक फील्ड है, उसकी अपनी एक एक्सपर्टीज़ है, लेकिन ये दिक्कत आएगी।
हम्म।
इसको कैसे ये बैलेंस करेंगे I R M S में ये वक्त बताएगा। इसको बहुत सोचा नहीं सरकार ने करने से पहले। और आ, मैं ये नहीं कह रहा हूँ एक मिनट के लिए भी कि इंजीनियरिंग इंजीनियर ही आने चाहिए, लेकिन अगर आप एक ही सर्विस करने जा रहे हैं तब तो सिर्फ इंजीनियर्स को लेना ही ठीक रहता।
हम्म।
आप अगर दो एक मान लीजिए ट्रैफिक पर्सनल और अकाउंट्स की एक अलग सर्विस बनाते और इंजीनियर्स की अलग, तो वो भी एक शायद ठीक रहता, लेकिन उससे इनका ये प्रॉब्लम जो है साइलो वर्किंग वाला सॉल्व नहीं होता।
हम्म।
तो मैं ये कहना चाह रहा था कि बहुत से डिसीजन ये ले लेते हैं और लेने के बाद फिर सोचना शुरू करते हैं।
हम्म।
तो अब इन्होंने ये बड़े डिसीजन ले लिए हैं और सिर्फ Vande Bharat का नहीं है ये, दाहोद में 800 नहीं 1200 9000 हॉर्स पावर के और बी एल डब्ल्यू बनारस में 800 12000 हॉर्स पावर के लोकोमोटिव भी इसी पैटर्न पे बनने जा रहे हैं। मतलब वो उसका भी Tender निकल गए हैं दोनों के।
ये पैटर्न मतलब Privatisation,
ये पैटर्न यही है कि आप आके हमारे कारखाने में बनाइए।
ठीक है।
तो ये एक, और क्यों यही जगहें चूज़ की हैं मैं बता दूं कि सबसे ज़्यादा मिलिटेंट इनकी यूनियंस जो हैं वो सी एल डब्ल्यू और चितरंजन और आर सी एफ कपूरथला में है। वहाँ पे ये कर पाना मुश्किल होता, काफ़ी ऑपोजिशन लगता उसमें,
हम्म।
स्पेशली दोनों स्टेट भी आप समझ लें, वेस्ट बंगाल और पंजाब, वहाँ पे स्टेट गवर्नमेंट से भी मदद नहीं मिलती तो दिक्कत आती।
हम्म।
अच्छा, आई सी एफ में Outsourcing का बड़ा कल्चर अच्छा चल रहा है, बहुत से काम।
लेकिन अ, मैं इसमें ये अ, हाँ आप वैसे फिनिश कर दीजिए।
जी जी बस इतना मैं कहना चाह रहा था कि आई सी एफ में, बनारस में और दाहोद में, गुजरात हुआ, यूपी और तमिलनाडु में भी इतनी दिक्कत नहीं आएगी इसको इम्प्लीमेंट करने में, because I C F में Outsourcing का कल्चर है, कोर काम रेलवे के स्टाफ करते हैं, Outsourcing काफ़ी बड़े पैमाने पे है, तभी पंद्रह सोलह सौ से प्रोडक्शन जो है चार हज़ार के ऊपर ऐसे ही नहीं चला गया था।
हम्म।
तो यहाँ पे करने में उतनी दिक्कत नहीं आएगी।
लेकिन इसको जैसे आपने कहा एक आउटसोर्सिंग है और एक Privatisation है, तो वो कैसे कह सकते हैं कि वो Privatisation की तरफ आपको लग रहा है rather than outsource, rather than mere outsourcing?
जी जी जी, फर्क है बिल्कुल, क्योंकि मियर आउटसोर्सिंग तो ऑलरेडी है। इवन बाहर के कॉन्ट्रैक्टर आके आपकी मशीनरी प्लांट वगैरह यूज़ करके वहाँ काम करते हैं। ऐसे भी हैं जो अपनी मशीन भी, वेल्डिंग मशीन्स और छोटे मोटे टूल्स वगैरह अपनी ला के वहाँ काम करते हैं। वो मॉडल तो ऑलरेडी है, बट वो छोटे मोटे कॉन्ट्रैक्टर्स हैं, they are not big players. अब जो होने जा रहा है इसमें दुनिया की कोई बड़ी कंपनी ही इसमें ये काम लेगी और वो कोई ठेकेदारी करने में उसका कोई इंटरेस्ट नहीं है ऑब्वियसली।
हम्म। हम्म।
उनका इंटरेस्ट तो एक तरह से होगा कि they create a, they create a centre for building trains
और, और ज़्यादा बनाएँ फ्यूचर में।
और ज़्यादा बनाएँ, एक्सपोर्ट करने की तरफ देखें, और बहुत ये उनका एम होगा। तो चैलेंज सबसे बड़ा होगा ये कि कैसे ये पब्लिक और प्राइवेट आप मिक्स करके चलाते हैं। अगर चला ले गए तो बहुत अच्छा होगा। और पिटफॉल ये है कि ये धीरे धीरे क्या कंप्लीट Privatisation की तरफ जाएँगे आप, तो वो भी बहुत ठीक नहीं है, क्योंकि पब्लिक सेक्टर का थोड़ा बहुत इंटरवेंशन तो रहना ज़रूरी है मेरे हिसाब से। अब ये कैसे पैन आउट होगा ये बड़ा इंटरेस्टिंग रहेगा देखने के लिए। बात मैं आपके सवाल पे आ जाऊं तो उस समय मैंने यही कहा था कि वन थर्ड आप बनाइए चार सौ की, जो आप कर रहे हैं मोरलेस एक सौ चार, बाकी आप प्राइवेट trains ले आइए और प्राइवेट trains में उनसे कहिए कि आप india में ही बनवाएँ जो प्राइवेट फैक्ट्रीज हैं।
हम्म।
चार फैक्ट्रीज ऑलरेडी हैं प्राइवेट और पब्लिक सेक्टर मिला के, बी एम एल है, एल्स्टम की दो हैं सावली में और Chennai में, टीटागढ़ की फैक्ट्री खुल गई है, दो और बन रही हैं, तो उनकी कैपेसिटी भी यूटिलाइज करिए और वन थर्ड वहाँ बनाइए।
हम्म।
और वन थर्ड मैंने यही कहा था कि आप ये इस, इस पैटर्न पे जाइए Train ट्वेंटी के, अपने यहाँ बनवाइए कंट्रैक्टर से। तो अब वैसा ही कुछ करते नज़र आ रहे हैं लोग, केवल प्राइवेट सेक्टर में उनकी फैक्ट्रीज में बिल्ड किया जाए इसका अभी कोई इनिशिएटिव नहीं है। अब ये दो सौ जो अगला आने वाला है वो Tender आ जाए तो क्लियर होगा।
हम्म।
मेरे हिसाब से तो वो बजाय आईसीएफ और लाटूर में बनाने के, अगर ये प्राइवेट सेक्टर को ही दे देते कि अपनी फैक्ट्री में बनाइए तो शायद और अच्छा रहता।
हम्म।
लेकिन जैसा मैं सुन रहा हूँ वो होगा यही कि वो आईसीएफ और लाटूर में ही बनेंगी।
तो एक पूरा एक्सट्रीम, अ, मतलब था कि या तो प्राइवेट में बनाओ या पूरा कंप्लीट अपने आईसीएफ में बनाओ, जो आपका रिकमेंडेशन था कि आधा आधा बांट सकते हो, अ, लेकिन इन्होंने दोनों में ही मिक्स कर दिया है।
जी जी, जैसा सुन रहे हैं अभी दूसरा दूसरा अभी निकला नहीं है, लेकिन ऐसा ही सुन रहे हैं।
दूसरे का आया नहीं, निकला नहीं। हाँ।
क्योंकि देखिए अगर ये दो सौ वाला एक्सपेरिमेंट किसी वजह से नहीं चला अच्छा, पिटफॉल तो है ही, तो आपके सारे all eggs, your eggs would be in one basket, अगली दो सौ भी उसी पैटर्न पे होंगी। तो वो तो आखिर जो प्राइवेट सेक्टर में कैपेसिटी आज बिल्डअप हो गई है, चार फैक्ट्री जो मैंने कहा, दो और आने वाली हैं, तो उनकी कैपेसिटी यूटिलाइज हो, हालांकि वो प्राइवेट में है, ये भी सरकार की ही जिम्मेदारी है और वो वो भी अच्छा रहता अगर वहाँ बनते तो।
हम्म।
लेकिन अब देखिए आ जाए तो पता चलेगा।
तो इसमें कुछ चांस है कि Sleeper Coach भी आएगा?
जी, तो ये 200 जो हैं ये Sleeper Coach के ही हैं।
ये जो अभी हुआ है। अच्छा, वेरी गुड।
जी, ये पूरे Sleeper Coach के हैं और अगला 200 भी शायद Sleeper Coach का ही। अब
क्योंकि 104 तो वो तो बन ही सकती है, दिन वाली जो train है उससे ज़्यादा फिर चलाना कोई फ़ायदा नहीं है।
जी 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 बिल्कुल नहीं। मुझे तो अब 104 भी ये ईमानदारी से पूछिए तो अब बन गई हैं तो लगेंगी, बनेंगी तो लगेंगी, लेकिन ऐसी 104 ट्रेनें मुझे अभी नज़र नहीं आती जहाँ पे आप, हाँ, जहाँ पे आप मतलब आप जहाँ पे Vande Bharat को लगा पाएँ, यानी वो कैपेसिटी और उसकी कैपेबिलिटी train की वेस्ट होगी ऐसे अगर 110 किलोमीटर वाले रूट पे आप लगाएंगे इसको तो वही बात 400 train पे भी आएगी।
डाउट लग रहा है। रूट्स। हाँ, ये तो है।
तो अब पूरा डेटा मेरे पास नहीं है, पर अगर मेरे हाथ में होता तो मैं ये कहता कि भाई जब आज ही खबर आई है, मैं बता दूं, आज ही मेरे ख्याल से टाइम्स ऑफ india में खबर आई है कि और राजधानी के खूब गुण गाए उन्होंने कि 50 साल हो गए और ये क्या बेहतरीन train है और सो। और ये भी लिख दिया है कि पहले 17 घंटे में पहुंचाते थे, अब 15 कुछ घंटों में, मोर और लेस वही टाइम है। और अब ये हेडलाइन है उसकी कि मुंबई से दिल्ली 12 घंटे में, और धीरे से नीचे में लिख दिया है कि ये 4 साल और लगेंगे इसमें।
तो ये वही है <laughs> train ट्वेंटी।
तो ये चार क्या मतलब, ये पता नहीं कितने साल लगेंगे। 2023 में इसको कंप्लीट होना था 160 किलोमीटर का, मतलब अब सरकार की तरफ से हो गया कि अब ये 2023 में नहीं होने वाला। तो जब आपके पास 160 किलोमीटर का ट्रैक, अगर हम 4 साल भी मान लें, 4-5 साल तक नहीं आने वाला है लंबा स्ट्रेच, तो फिर 400 train ऐसा अच्छा नहीं होता कि आप उसको 130 या 120 के लिए ऑप्टिमाइज करिए।
हम्म।
हो सकता है कुछ उसमें पैसे भी बच जाते बनाने में, और Vande Bharat पैटर्न पे ही उसको उस स्पीड रेंज के लिए बनाइए।
हम्म।
तो अब ये टेक्निकल मुद्दा है, तो चूंकि मेरे पास पूरा डेटा नहीं है तो मैं और नहीं बोलूँगा, लेकिन ये एक सोचने वाली बात है कि 400 ऐसी train प्लस 104, 504 ऐसी train जहां आपके पास 160 का ट्रैक नहीं के बराबर है, तो आप कितनी अंडर यूटिलाइज करोगे इन trains को, ये भी सोचने की बात है।
हम्म। हम्म।
जी
वैसे ट्रैक्स में कोई अपडेट आया है कि ट्रैक्स को 160 180 के लेवल का बना?
जी, वही मैं बता रहा हूँ। अब अपडेट तो ये था कि इनका इंफ्रास्ट्रक्चर, ट्रैक, OHE, सिग्नलिंग वगैरह सबका मिला के 2023 तक कंप्लीट होना था, दिल्ली से कोलकाता, दिल्ली से मुंबई।
हम्म।
अब आज की रिपोर्ट अगर पढ़ें धीरे से, जो उन्होंने कह दिया 4 साल लगेगा, इससे तो ये समझ में आता है कि शायद अब 2027 की बात कर रहे हैं ये लोग।
27। हम्म।
और इतना वक्त क्यों लगा रहे हैं ये मेरी समझ के बाहर है। आपको जो प्रोन एरियाज हैं वहाँ पे फेंसिंग ज़रूरी है, अदरवाइज कैटल रन ओवर में बहुत डैमेज होता है।
हम्म।
और भी छोटे मोटे और बहुत से काम हैं, लेकिन इतना वक्त लगने का कोई मतलब नहीं है, क्योंकि पैसा पैसे की कमी तो है नहीं। आप 2.45 lakh crore आप इन्वेस्ट कर रहे हैं रेलवेज में।
सैलरी में बहुत ज़्यादा <laughs> शायद है।
हाँ, मतलब एक तरह आपका रेवेन्यू दो परसेंट से बढ़ रहा है और आपका कैपिटल इन्वेस्टमेंट पिछले सात साल में फोर टाइम्स हो गया है।
हम्म।
तो आपकी सोच शायद ये है कि रेलवे को हम आइसोलेशन में नहीं देखेंगे कि हमने रेलवे में इतना पैसा लगाया और इतना रिटर्न मिला। आप इसको कंट्री की इकोनॉमी एज ए होल देख के आप इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं कि ये कंट्री की इकोनॉमी के लिए अच्छा है और हम ये पैसे लगाएंगे। ठीक बात, चलिए आपकी स्टडी बताती होगी कि ये इन्वेस्टमेंट ज़रूरी है, हालांकि बहुत से ऐसे इन्वेस्टमेंट उसमें हैं जो इनफ्रक्चुअस हैं। खैर, तो जब आप इतने पैसे खर्च कर रहे हैं तो ये कम से कम दो रूट को 160 किलोमीटर पर आवर की कैपेबिलिटी देने में इतना वक्त क्यों लग रहा है? ये मुद्दा इम्पोर्टेंट है।
हम्म।
अगर आप
बिल्कुल।
एक सौ साठ किलोमीटर की train का गाना गा रहे हैं, और जैसा मैं कहता था कि इसको दो सौ
और 400 का ऑर्डर आने ही, 200 का हो गया, चार तीन ती, सौ और बन रही हैं तो 300 तो यही होगी, तो 200 और 500 अगर train रूट्स चलाने हैं।
दो सौ पाँच सौ चार train आपको चलानी है तो कहीं तो आप ऐसा ट्रैक दोगे जहां पे वो अपनी स्पीड पे चल सके।
हम्म हम्म।
इस बारे में क्या सोच है मुझे नहीं पता।
यहाँ पे Privatisation <laughs> थोड़ा करना चाहिए शायद।
आ, अब ऐसा है कि ये अपग्रेडेशन का काम मोर और लेस कॉन्ट्रैक्ट के ही थ्रू होता है, तो एक तरह से आउटसोर्स्ड काम ही है, तो पैसे लगते हैं train के मुकाबले बहुत ज़्यादा पैसे लगते हैं इंफ्रास्ट्रक्चर में, तो वो तो आपके पास हैं।
हाँ हाँ। अच्छा। हम्म।
तो क्या कॉन्ट्रैक्चुअल प्रॉब्लम हैं, क्यों? मतलब अब Privatisation तो एक तरह से है ही है, तो आप क्या कॉन्ट्रैक्ट ठीक से टाइम नहीं दे पा रहे या क्या मुश्किलें हैं इसमें? बहुत कोई लैंड एक्विजिशन का भी मुद्दा नहीं है क्यों अपग्रेड आपको करना है, उसी ट्रैक को अपग्रेड करना है, तो कोई ये इसकी बात नहीं होती है।
हम्म क्योंकि उसी ट्र, उसी ट्रैक पे करना है। हाँ।
आप लोग भी बहुत नहीं उठाते इस बात को।
हम्म।
ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात है कि आप क्यों इतना वक्त क्यों लगा रहे हैं।
हम्म।
आपके अगर ये इंपॉर्टेंस पटल पे है ही नहीं तो ये फिर 160 और 200 तक चली जाएगी और ये सब गाना क्यों गाते हैं आप? मैं कहता था कि भाई 160 की train है, थोड़ी बहुत चेंज करके 200 पे चलेगी, और बात सही भी है, विथ मॉडिफिकेशन इंडियन इंजीनियरिंग से ही चल सकती है।
हम्म।
लेकिन भाई अब 160 का ही ट्रैक नहीं है तो 200 की बात फिर करना कितना वाजिब है?
हम्म।
ये बातें हैं।
ये Privatisation का जब बात होता है ना, रेलवे और Privatisation दोनों को अगर कंबाइन कर देते हैं तो लोग सोचते हैं कि प्राइवेट trains जो चलेंगी वो बेच दी, यहाँ पे जो हम बात कर रहे हैं Privatisation की, जस्ट फॉर क्लैरिफिकेशन, वो है कि प्रोडक्शन की जो चीज़ है, वो एस्पेक्ट है, वो थोड़ा Privatisation की तरफ जा रहा है, ना कि train चलाने का।
जी जी हाँ। जी। जी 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 जी। इसमें ये देख लीजिए कि कोई ये अगर प्रोडक्शन को प्राइवेटाइज कर रहे हैं तो ये कोई गलत बात यूं नहीं है। आप दुनिया की जो रेलवेज देख लीजिए, देखिए यूरोप में रेलवेज फास्ट trains चलती हैं वहाँ, तो वो ज़्यादातर सारे रेलवे सिस्टम्स जो हैं वो पब्लिक सेक्टर में हैं, कॉरपोरेटाइज हो गए हैं, लेकिन उसमें सरकार का अच्छा खासा स्टेक है। यूएसए में पूरी प्राइवेट है, जापान में भी कॉरपोरेटाइज टाइप के हो गए हैं उनके, लेकिन कहीं भी अब manufacturing सरकार के पास नहीं है।
हम्म। हम्म।
यूरोप में भी सब बड़ी बड़ी कंपनीज करती हैं, जापान में भी बड़ी बड़ी कंपनीज करती हैं, अमेरिका में तो करती ही थी। तो तो मैं डायरेक्शन गलत नहीं है प्राइवेट manufacturing को धीरे धीरे प्राइवेट हैंड्स में देना गलत नहीं है। एक मैं ये बस कहता हूँ कि मिक्स रहे, ये पूरा प्राइवेटाइज मत कर दीजिए। आपकी सत्तर साल की जो कुछ एक्यूमुलेटेड आपकी नॉलेज स्किल है उसको ऐसे फ्रिटर अवे मत करिए, अपने पास भी कुछ रखिए।
हम्म।
ये अगर सात साल का रोड मैप है कि सब कुछ प्राइवेटाइज हो जाएगा तो वो ठीक नहीं रहेगा। लेकिन हाँ, पर से Privatisation के ख़िलाफ़ मैं तो नहीं हूँ, क्योंकि गवर्नमेंट की इनएफिशिएंसीज मैंने एक बड़ी क्लोज क्वार्टर से देखी है और उसी इनएफिशिएंसी में कैसे काम किया जाए ये करने की कोशिश की है।
हम्म।
गवर्नमेंट गवर्नमेंट सिस्टम की इनएफिशिएंसी को आप डिनाई नहीं कर सकते। आईसीएफ में वहीं, अब आईसीएफ के स्टाफ शायद ये सुन के खुश ना हो, मानते हैं ज़्यादातर मुझे, लेकिन वहीं कॉन्ट्रैक्टर के काम करते थे आउटसोर्स वाले, और वहीं रेलवे स्टाफ, और वो जो आउटसोर्स स्टाफ है उनको लाजमी है कि उनकी सैलरी कम होती थी, और अब आप एक्सप्लॉयटेशन कह लीजिए या जो भी, पर उनका आउटपुट भी ज़्यादा होता था।
हम्म।
तो एक इनहेरेंट इनएफिशिएंसी तो सरकारी सिस्टम में है ही। बात होती है स्किल की, और ओवर द इयर्स जो स्किल एक्वायर किया आईसीएफ स्टाफ ने या और फैक्ट्रीज में, वो शायद अभी प्राइवेट हैंड्स में नहीं है, तो उसको भी आप रखिए अपने साथ।
हम्म।
इसीलिए मैं मिक्स की बात करता हूँ।
और इसमें भी ये बात है ना कि अगर Privatisation हो भी रहा है, एक आपकी फैक्ट्रीज हैं, सरकारी फैक्ट्रीज हैं जहाँ पे बनता आया है अभी तक कोचेस वगैरह। अभी मेन बात यह है कि वो मेक इन india होना चाहिए।
जी।
अभी दिक्कत यह है कि क्योंकि मोनोपोली है सरकार की उन फैक्ट्रीज पे, इसलिए कोई भी बनाना यहाँ पे फैक्ट्री सेटअप क्यों करेगा, एक ये भी बात है।
जी।
अगर आप उसको धीरे धीरे Privatisation की तरफ जाएंगे तो हो सकता है कि यहाँ पे manufacturing हो, और वो ज़रूरी नहीं है कि आप सभी उन उन्हीं से बनवाएं, आप अपना बनवाते रहिए, लेकिन वो एक्सपोर्ट का भी हब बन सकता है।
बिल्कुल। तो ये आपने सही बात कही कि अगर ये मेट्रोज नहीं आती, अब RRTS आ रहा है, वो उस वो अलग उस पर एक मुद्दा है, वो भी बात करेंगे, लेकिन अगर ये मेट्रोज नहीं आती तो प्राइवेट सेक्टर में ये फैक्ट्रीज भी नहीं आती, बिकॉज जब तक आपकी सारी फैक्ट्री आपके पास हैं और आप आठ नौ हज़ार दस हज़ार कोच बना सकते हो तो कोई फैक्ट्री क्यों लगाएगा।
हम्म। हम्म।
तो मेट्रोज, मेट्रोज की रिक्वायरमेंट बहुत कम है साल की। अभी भी इतने Metro बनने के बावजूद छः सात सौ कोच पर साल बनने की कैपेसिटी चाहिए कंट्री में, बहुत बढ़ जाएगा, हज़ार हो जाएंगी।
हम्म।
तो उसके हिसाब से तीन सौ, चार सौ, पाँच सौ पर ईयर के हिसाब से फैक्ट्रीज लोगों ने लगा ली हैं और अच्छा काम कर रहे हैं वो लोग।
हम्म। हम्म।
लेकिन आपकी बात सही है कि एक रोड मैप क्लियर होना चाहिए, उसमें सीक्रेसी या मन में क्या है वो मन में रखिए, डिक्लेयर मत करिए, उससे लॉन्ग टर्म में फ़ायदा नहीं होना चाहिए, भी हो, नहीं हो सकता, बिकॉज इन्वेस्टमेंट की बात है और इसमें क्लैरिटी होनी चाहिए। इसमें कोई गलत नहीं है अगर पॉलिटिकली शायद गलत हो, अगर एक इंटेंशन डिक्लेयर कर दिया जाए कि भाई हम मिक्स की तरफ जा रहे हैं।
हम्म। वैसे RRTS की बात की तो उसमें कुछ अपडेट है या सिम सेम?
अब बहुत बड़ा अपडेट है। आप तो, तो RRTS का आ, ये टेस्टिंग वगैरह के बाद मैं जो मैंने सुना है कि RRTS का तेज़ी से काम चल रहा है और आ, आ, कोई एक छोटा सेक्शन छोड़ के शायद मार्च तक काफ़ी एक लंबा सेक्शन ऑपरेट, ऑपरेट होने लगेगा।
अच्छा। हम्म, हम्म। मेरठ वाला ना?
और उसके जी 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 और उसका आ, उसकी जो पहली train है वो आ, सावली फैक्ट्री में बम्बार्डियर को ऑर्डर मिला था, वो अब एल्स्टम बम्बार्डियर एक हो गए, उसको उसका अनवेलिंग अभी हुआ है दो चार दिन पहले, और पहली इमेजेस जो आई हैं train की तो बड़ी अच्छी लग रही है train, इसमें कोई शक नहीं है।
हम्म। हम्म।
और आ, ये कुछ लोगों ने कहा भी मुझसे कि भाई आप बात करते थे कि ये RRTS में हमारी कोच फैक्ट्रीज को भी एलिजिबल होना चाहिए, वो आपने बार कर रखा है, तो मैं कायम हूँ उस बात पे।
इन्वॉल्व।
अब RRTS की train बहुत अच्छी है, इसकी Train 18 से कंपैरिजन करने का कोई मतलब नहीं है। ये train जो है Train 18 से बेहतर होगी, ऐसा मुझे तस्वीर देख के तो यही लग रहा है।
हम्म।
अब वो तो वक्त बताएगा, और कोई उसमें ताज्जुब नहीं है क्योंकि ये उनकी डेकेड्स की रिसर्च के बाद बम्बार्डियर जैसी कंपनी एक train बनाएगी तो अच्छी होगी।
हम्म।
हम लोग तो नोविस थे ना, नए खिलाड़ी थे। बात यह है कि अगर आप मौका नहीं दोगे अपनी फैक्ट्रीज को प्योरली इंडियन डिज़ाइन की, भाई इसकी डिज़ाइन सब ये कुछ भी कह लें, ये डिज़ाइन सब जर्मनी में हुई है और उसका लोअर एंड manufacturing यहाँ हुआ है, मान लिया मेक इन india को मीट करता है, लेकिन जो स्पिरिट है आत्मनिर्भर की कि हमने बन, हमारी बनाई हुई चीज़ है, वो इसमें नहीं है।
हम्म।
इसमें ये चार स्क्रू भी इधर से उठा के उधर लगाना है तो कोई जर्मन इंजीनियर ही उस पर ठप्पा लगाता होगा।
हम्म।
तो वो वो तो मेरा कहने का ये मतलब है कि इसमें मौका जब तक नहीं मिलेगा अपनी फैक्ट्रीज को, तो वो आप एक पूरी स्वदेशी चीज़ हमारे यहाँ डिज़ाइन की हुई आगे नहीं बढ़ेगी, और जब मौका नहीं मिलेगा तो इम्प्रूव भी नहीं करेगी।
हम्म।
तो ये कंपैरिजन बहुत गलत होगा कि Train 18 और इसको कंपेयर किया जाए। मैं तो नहीं कंपेयर करूँगा, करना नहीं चाहिए।
नहीं, वो करना भी नहीं चाहिए क्योंकि अलग अलग चीज़ है।
ये एक अपनी चीज़ है। एक कुछ लोग ये भी कहते हैं कि ये भी पूरी भारतीय चीज़ है। नहीं, भारतीय चीज़ नहीं है, ये एक मल्टीनेशनल है जिसका हेडक्वार्टर्स यूरोप में है, और यही नहीं बाकी जितने हो, They own the technology, उसकी डिज़ाइन का काम भी वहीं हुआ होगा, और जो train का जो भी इसमें प्रॉफिट होगा इसका एक साइजेबल परसेंटेज जर्मनी जाएगा, ये मत भूलिए आप।
And they own the technology. अच्छा, आप ये हाँ। हम्म।
जी।
अच्छा, आप ये Transfer of Technology पे मैंने आपको कई बार सुना है, तो आप कहते हैं कि there is no such thing as technology transfer, ऐसा क्या?
yes, बिल्कुल जी जी, बिल्कुल नहीं। मैं तो इसको वर्ड को ही ऑक्सीमोरॉन मानता हूँ। ऑक्सीमोरॉन इस तरह से मतलब कि जो जो मैं कहता हूँ, बहुत बार कह चुका हूँ, फिर आपके चैनल पे फिर बोलता हूँ कि देखिए इनोवेशन और एक डिज़ाइन का एक जो जज्बा है, इस इसको जब वो इनोवेशन मार्केट में चल जाए तो वो साइकिल कंप्लीट होता है कि ये सिर्फ एक आइडिया नहीं थी, ये इसकी वैल्यू है मार्केट में।
हाँ।
और ये सब मिला के ये सारी स्किल आप अगर कोई चीज़ पैदा करते हैं, कोई train की बात नहीं है, कोई भी प्रोडक्ट है, सर्विस है, कुछ भी, तो वो जो पूरा प्रोसेस है, ये जो क्रिएट होता है, ये होता है टेक्नोलॉजी।
हम्म।
अब ये जो क्रिएशन का प्रोसेस है, ये इसमें तमाम चीज़ें होती हैं, सिर्फ चार ड्राइंग आपने बना ली, चार आपने स्पेसिफिकेशन लिख दिए, वो नहीं है। तो इसमें बहुत सी चीज़ें हैं जो दिमाग के अलावा दिल में भी रहती हैं, ठीक है।
हाँ।
वो वहाँ पे मैं फिराक गोरखपुरी को याद करता हूँ कभी-कभी। ये वो ये है कि तेरे शेर आईना खाने में, मेरे शेर आईना खाने में तेरी बेशुमार अदाओं के, मगर ऐसी भी है कोई अदा जो रहेगी सीना राज में।
हाँ।
मतलब ये क्रिएशन के प्रोसेस में तमाम ऐसी चीज़ हैं जो आपको ड्राइंग डॉक्यूमेंट से नहीं ट्रांसफ़र होंगी, तो वो आप उसके मास्टर नहीं बन पाओगे एक बोरोड टेक्नोलॉजी के। इसलिए आप जब बनाओगे तो जैसा उसने बनाया था वैसा नहीं बना पाओगे आप, और ये आपके सामने है।
हम्म।
एल एच बी कोच जैसी आई थी वैसी हम बना पाते हैं नहीं, लोकोमोटिव ए बी बी के जैसे आए थे वैसे बना पाते हैं नहीं। तो वो इसलिए है कि अपना क्रिएट करो और अपनी चीज़ को इम्प्रूव करना आपके लिए ज़्यादा आसान है, बजाय किसी और से बोरोड चीज़ लाए हो उसको आप ट्राई करो इम्प्रूव करने का, तो आपको उसका नो हाई पूरा है ही नहीं। ये जो मॉडल है Train 20 का, और अब जो उम्मीद करता हूँ कि 200 वाले में होगा, मैं क्या कहता हूँ ये कि ठीक है आप हमसे ज़्यादा जानते हो, जिसको भी कॉन्ट्रैक्ट मिला, हम हम नीचे हैं, लेकिन हम आपको इतना बड़ा पैसा दे रहे हैं भाई, छब्बीस हज़ार करोड़ का कॉन्ट्रैक्ट दे रहे हैं।
हम्म। हम्म।
भारत कोई छोटा मोटा देश है। अब आपकी ड्यूटी है कि जो आपके दिल में है वो भी बाहर निकालो।
<laughs>
हमारे आदमी बैठेंगे और सीखेंगे और अगली बार खुद करेंगे।
हाँ।
हम कोई भीख थोड़ी मांग रहे हैं आपसे आपसे इतना बड़ा कॉन्ट्रैक्ट दिया है मैंने आपको और चाइना ने ये किया है।
हम्म। ये भी है ना कि हम लोग कहते हैं कि मतलब हम कर नहीं पा रहे हैं, जैसे आपने कहा कि एलएचबी कोच भी नहीं बना पा रहे उस तरीके के, ये चाइना वाले reverse engineering कैसे कर दे रहे हैं हर चीज़ का?
तो वो उनका मॉडल यही है कि वो एक तो बड़ी कंट्री है, हमसे ज़्यादा पैसा है उनके पास, तो हम 200 train की बात कर रहे हैं हम
लेकिन ये तो तीस साल से यही कर रहे हैं, चोरी करके टेक्नोलॉजी।
नहीं तो अब कहाँ पहुंच गए ना एक जगह।
हाँ।
देखिए अब उन्होंने चोरी भी नहीं कहेंगे, चोरी एक अलग एस्पेक्ट है, नहीं वो चोरी का एक अलग एस्पेक्ट है।
मतलब reverse engineering वही जुगाड़ कह सकते हैं हमारे वाला।
एक तो वो चोरी का एस्पेक्ट है, वो उन्होंने किया, हम भी करते हैं।
हाँ हाँ।
एक उन्होंने बड़ी बड़ी बड़े बड़े कॉन्ट्रैक्ट दिए और सबको दिए, ये भी नहीं कि Tender करके और इस, उन्होंने कहा सीमेंस आप भी लीजिए, बम्बार्डियर आप भी लीजिए, ईएमडी आप भी लीजिए, जी आप भी लीजिए, हिटैची आप भी लीजिए, बड़ा देश है, सबको दो दो सौ तीन तीन सौ train का या लोकोमोटिव्स का कॉन्ट्रैक्ट दिया और फिर कहा कि आइए यहीं पे बनाइए, डिज़ाइन करने में भी हम साथ बैठेंगे।
सबको दे। हाँ। हम्म। हम्म। हम्म।
ये सब उन्होंने 2000 से लेके 2010 के बीच में ये सब किया। आज की डेट में इत, और इतना बड़ा कॉन्ट्रैक्ट था, किस कॉरपोरेशन की हिम्मत है कि उनसे वो जूझने जाए।
हम्म।
हर चीज़ उन्होंने अच्छे से सीखी और अब उनको ज़रूरत नहीं है, अब वो इन लोगों से अच्छी train बनाने लगे हैं। ये सुनने में अच्छा नहीं लगेगा, लेकिन अब चाइनीज़ टेक्नोलॉजी बोरो करते हुए और सीखते हुए वहाँ पहुँच चुकी है।
हम्म।
अब वो किसी भी देश को अगर हाई स्पीड train चाहिए तो चाइना कहेगा कि दुनिया की आधे से ज़्यादा हाई स्पीड train हमारे यहाँ चलती है, हमसे बनवाइए, आप जापान और यूरोप क्यों जाते हैं, और हम सस्ते में बनाएंगे।
हम्म। हम्म।
तो वो पहुँच गए हैं वहाँ पे और हमें भी कोशिश करनी चाहिए कि वहीं पहुँचे।
हाँ, अगर
मॉडल मॉडल अलग आप चूज कर लीजिए, लेकिन कोई बुराई नहीं उनसे सीखने में। आपके सामने एग्जाम्पल है कि कहाँ से कहाँ पहुँच गए हैं वो।
तो ये ऐसा ही है ना कि Metro में डीएम ये आपका RRTS हो गया या Train 18 है, Train 20 है, इन सब का आप इन इनके साथ ऐसे ही कॉन्ट्रैक्ट कीजिए कि आप सीखिए दस साल, 2030 तक सीखिए, उसके बाद आप बीस साल तीस साल अपना बनाते रहिए, फिर इनोवेशन खुद कर सकते हैं।
बिल्कुल अच्छी बात कही आपने। अब देखिए, जब डीएमआरसी शुरू हुई थी 2002 में शायद पहली train, तो 20 साल हो गए।
पहली train. हम्म।
उस वक्त आपको, हमको, सरकार को, किसी को पता नहीं था कि 20 साल में यहाँ 25 शहरों में Metro की बात होगी।
हम्म।
आपको हमको नहीं पता था ये माफ है, सरकार को नहीं पता था ये तो माफ नहीं है ना।
हम्म।
आप तो प्लानिंग करने के लिए बड़े बड़े एक्सपर्ट आपके पास बैठे हैं, तो आपको तब देखना चाहिए था कि भाई भारत की इकोनॉमी ऐसी होने जा रही है कि 25 जगह Metro बनेंगी। तो अगर 25 जगह Metro बनेंगी, इसका मतलब पिछले 20 साल में, अब एक फिगर मैं ऐसे ही बोल रहा हूँ, आसपास ही होगा, अब 7-8 लाख करोड़ खर्च कर चुके हैं Metro पे, 2-4 पाँच करोड़ पाइपलाइन में है। इतना बड़ा खर्च आप कर रहे हैं तो आपकी कंडीशन होनी चाहिए थी रोलिंग स्टॉक में भी कि भाई हम सिर्फ यहाँ बनेगी से नहीं चलेगा, हमें यूनिफॉर्मिटी चाहिए और पाँच साल बाद, दस साल बाद इतना इनेबलमेंट चाहिए कि हमारी फैक्ट्रीज में ही सारा काम हो, हिंदुस्तानी फैक्ट्रीज में सिर्फ बनाने का नहीं, डिज़ाइन करने का भी और ओनरशिप भी।
ये अभी नहीं हो रहा है Metro के कोचेस।
अभी तो जो बन रही हैं वो सब मल्टीनेशनल्स हैं या एक बीएमएल बनाती है। आप कह सकते हैं कि टीटागढ़ एक इंडियन कंपनी है जिसने इटालियन कंपनी खरीद ली, तो वो वो थोड़ा मॉडल फ़र्क हो गया चूँकि कंपनी इंडियन है।
हम्म।
तो बीएमएल भी केवल मैकेनिकल काम करता है, उसको प्रोपल्शन बाहर से ही लेना पड़ता है। तो वो एक इंडियन, वो जो हिंदुस्तानी ठप्पा चाहिए वो नहीं है।
एंड टू एंड नहीं है।
अभी हम क्वाइट प्राइडफुली वी से कि हमारी हमारे यहाँ की बनी हुई सबर्बन ट्रेन ऑस्ट्रेलिया गई हैं, सिडनी, मेलबर्न, ठीक है, वो भी एक बिजनेस के लिहाज से कमज़ोरी नहीं है, लेकिन वो मतलब इंडियन प्रोडक्ट तो नहीं है, india में बना ज़रूर है
हम्म। हम्म। तो मतलब अगर मान लो सौ बिलियन डॉलर का, ये सौ बिलियन डॉलर से भी ज़्यादा हो गया शायद,
जी। अब आप अंदाज लगाइए जो इस समय जल्दी में मैं कल जो भी है, अच्छा भाई एक बिलियन आपका सात आठ हज़ार करोड़ करीब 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 होता है, तो इतना हो गया जी।
दस लाख करोड़। हाँ, तो सत्तर और स- सात लाख करोड़, तो ये दस लाख करोड़ खर्च करने के बाद भी अगर हम वो नहीं कर पा रहे हैं एंड टू एंड, तो ये बहुत बड़ा फेलियर है।
हाँ जी जी हाँ, तो ये अब ठीक है, इतना स्ट्रांगली नहीं कहूँगा मैं, ये कहूँगा कि आप एक जगह पहुँचे हो ज़रूर, लेकिन जो एक इंडियन ब्रांड का क्रिएशन चाहिए था इतना पैसा खर्च करने के बाद, वो नहीं हुआ।
हम्म। हम्म।
रोलिंग स्टॉक में भी नहीं हुआ, सिग्नलिंग में भी नहीं हुआ, वो होना ज़रूरी था।
हम्म।
और इतनी बड़ी कंट्री है, क्या है, मैं नहीं मानता कि नहीं हो सकता,
और ये ज़रूरी भी है कि ये आइडेंटिफाई करना, क्योंकि हम कहीं ना कहीं उसी डायरेक्शन में दोबारा ना चले जाएं,
अनलेस हम अभी भी, जैसा आपको बताया कि जी अभी भी देखिए तो Metro और RRTS इनमें आपको ये हमारी जो फैक्ट्रीज हैं ये बार्ड हैं, ये नहीं दे सकती।
Train ट्वेंटी वाले के साथ और ये सब।
ये कहती हैं पहले एक और देश में चला हो, तो भाई आप मुझे बताओ किस देश के पास आप जाओगे ये कहते हुए कि हमारे देश में तो हम नहीं दे पा रहे हैं Metro या RRTS, पहले आपके यहाँ चलाएंगे तब हमारे यहाँ चलने की परमिशन मिलेगी।
हम्म।
इससे बड़ी रिडिकुलस कोई चीज़ हो सकती है? तो आपकी मंशा ही नहीं है कि अपनी फैक्ट्रीज को इनकरेज करें।
हम्म।
आप मल्टीनेशनल्स के ही इन्फ्लुएंस में हो, ठीक है, वो भी अच्छा, मतलब train तो अच्छी आ रही है, लेकिन वो इंडियन प्रोडक्ट सामने नहीं आएगा। एक Train ट्वेंटी का इक्विवेलेंट Metro में और RRTS में नहीं होता दिख रहा अनलेस पॉलिसी चेंज की जाए।
हम्म। और इनोवेशन की इतनी बात हुई, आ, आपने रिसेंटली मैंने देखा आपने कहा कि जो Kavach आ, करके जो प्रोजेक्ट है Indian Railways का, उस पे भी आजकल मिनिस्टर ने काफ़ी बोला है।
जी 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 जी
रिसेंटली वो खुद भी उसमें टेस्ट के लिए गए थे।
जी।
तो ये आपने कहा कि ये तो Train 18 और उससे भी बड़ा बात है कवच बनाना Indian Railways का।
जी। जी।
तो ये पहले तो मैं बात करेंगे कि कवच है क्या ये, क्योंकि बहुत लोगों को पता नहीं है कि कवच क्या है और उसकी बाद इसकी इम्पोर्टेंस इतनी क्यों है।
जी। जी। जी जी जी, बिल्कुल। देखिए, सिग्नलिंग सिस्टम में जो एब्सोल्यूट ब्लॉक सिस्टम कहते हैं उसको, उसका सीधा सीधा प्रिंसिपल है कि दो स्टेशंस के बीच में, रफली है कॉमन मैन की लैंग्वेज में बताऊं, ये एक train रह सकती है बस। अगर डबल लाइन है तो उस, ए, ए, दोनों तरफ एक एक, या सिंगल लाइन है तो दो स्टेशंस के बीच की जो जगह है वहाँ पे एक ही train हो सकती है, अदरवाइज एक्सीडेंट हो जाएगा। ये प्रिंसिपल है। और यही प्रिंसिपल ऑटोमेटिक सिग्नलिंग में हर एक किलोमीटर पे एक स्टेशन सिग्नल होता है, तो वो स्टेशन की जगह वो आप किलोमीटर वो कह सकते हैं कि एक दो सिग्नल्स के बीच में एक ही train रहेगी। इसी प्रिंसिपल्स में हमारी सारी सिग्नलिंग है। इसका इम्प्रूवमेंट लाइन कैपेसिटी और सेफ्टी बढ़ाने के लिए शुरू हुआ यूरोप में, तो उसको कहते थे E T C S level one.
अच्छा।
उसमें ये होता था कि जो ग्राउंड में कुछ आप ट्रांसपोंडर पॉन्डर लगा के और मैचिंग इक्विपमेंट कैब में लगा के आपको जो सिग्नल का एस्पेक्ट है अगला जो आने वाला है उसी के आप उससे पहले लगा रहता था, वो आपको कैब में मिल जाएगा। तो केवल ड्राइवर की विजिबिलिटी पे आप नहीं रहेंगे और उस सिग्नल के एस्पेक्ट के हिसाब से ड्राइवर को जो एक्शन लेना है, ब्रेकिंग करनी है या, तो वो अगर ड्राइवर नहीं करता है तो सिस्टम उसको ओवरराइड करेगा और ब्रेकिंग करके train को वहाँ रोक देगा जहाँ रुकना चाहिए। तो इससे एक्सीडेंट प्रिवेंशन अच्छा हो जाएगा, सेफ्टी इंप्रूव हो जाएगी।
हम्म।
इसी से मिलता जुलता सिस्टम उसको ए डब्ल्यू एस कहते थे, उसमें सिर्फ वार्निंग आती थी और ग्राउंड इक्विपमेंट उसमें भी होता था। और E T C S level one जैसा सिस्टम जिसको train protection and warning system है, वो ट्रायल में यहाँ चल रहा था, विदेशी कंपनी उसमें वो कर रही थी। ये सब जब चल रहा था इम्प्रूव करने के लिए, लाइन कैपेसिटी और सेफ्टी बढ़ाने के लिए, तो बीच में कोंकण रेलवे ने एक सिस्टम निकाला, उसका नाम रखा, दो चार एक्सीडेंट बड़े गंभीर एक्सीडेंट्स हुए थे कोलिजन के, उसका ए सी डी।
हम्म।
तो ये अवॉइडेंस ऑफ कोलिजन सिस्टम शायद उसका ए सी डी का फुल फॉर्म था। उसमें ये कोई सिग्नलिंग सिस्टम नहीं था, ये जीपीएस इक्विपमेंट बेस ले लगा के तमाम
हम्म।
लेवल क्रॉसिंग पे, स्टेशंस पे और सारे लोकोज में। उस सिस्टम का काम सिंपल ढंग से अगर ये कहें तो ये था कि अगर train दो एकदम विसिनिटी में आ जाएं और ये चांस है कि ये कोलाइड कर सकती हैं, तो वो train को ब्रेकिंग लगा के रोक देता था। तो उसमें
रिमोटली।
मतलब train में भी उसमें जीपीएस है, दूसरी train में भी है, ग्राउंड में भी है। उन्होंने देखा कि ये अगर ये ज़्यादा क्लोज आ रहे हैं और स्पीड पे हैं तो ये कोलाइड ना करें, इसका एक्शन वो सिस्टम ले लेता था। तो ये कोई सिग्नलिंग सिस्टम नहीं था, ये एक कोलिजन अवॉइडेंस सिस्टम था।
हम्म।
इसकी सारी, इसका कोंकण रेलवे ने डेवलप किया था और इसका सारा जो नो how और आईपीआर था वो एक ही कंपनी के पास था। आप समझ सकते हैं इतने बड़े इंडियन रेलवे सिस्टम में ये मॉडल तो नहीं चल सकता ना कि आपका सारा आईपीआर एक कंपनी के पास हो, फिर आपको ब्लैकमेल करे बाद में, करे या ना करे अलग बात है, लेकिन आप इस मॉडल पे नहीं जा सकते थे। तो ये सोचा गया कि इसको वाइड बेस किया जाए और ऐसा स्पेसिफिकेशन बनाइए, ऐसा डेवलपमेंट बनाइए कि कई कंपनीज इसमें आ सकें।
हम्म।
जब ये काम शुरू हुआ तो कुछ अच्छे प्रोग्रेसिव इंजीनियर्स थे, नाम तो मैं नहीं लूँगा क्योंकि उसमें सर्विस में भी हैं लोग, तो किसी का नाम ना लेते हुए आरडीएसओ के कुछ इंजीनियर्स ने सोचा कि जब हमें ये काम करना ही है तो हम इसको सिग्नलिंग सिस्टम में क्यों ना कन्वर्ट करें। और सिग्नलिंग सिस्टम में कुछ चीज़ें होती हैं, डिस्टेंस टू गो सिग्नलिंग, जो कि E T C S level two के इक्विवेलेंट है। उसमें ये रहता है कि आ, मैं कॉमन ढंग से समझाऊं ऐसे कि सिर्फ आप सिग्नल के पास पहुंच गए तभी आपको पता चलेगा, ऐसा नहीं, एक तरह से कंटिन्यूअसली आपको सिग्नल का एस्पेक्ट आपको मिलता रहेगा और train की स्पीड और डिस्टेंस जहां तक वो जा सकता है सेफली, ये सब अवेलेबल रहेगा सिस्टम में।
हम्म।
और ड्राइवर का एक्शन अगर उसके मुताबिक नहीं है तो वो एक्शन लेगा। तो इस तरह से कैपेसिटी भी बढ़ जाती है और सेफ्टी भी बढ़ जाती है।
हम्म।
तो उन्होंने कहा क्यों ना ये डेवलप किया जाए, और ये लोग इसके काम में लग गए। साथ ही साथ E T C S level two की एक लॉबी पैदा हुई कि ये जो E T C S level two जिसमें कंटिन्यूअस इंफॉर्मेशन train की आ रही है, एक एक आरबीसी कहते हैं, एक रिमोट सेंटर पे, आ, ये india में कैपेबिलिटी नहीं है, मल्टीनेशनल्स हैं कुछ जो ये बनाती हैं, यूरोप में सब इसी सिस्टम पे चले गए हैं, तो ये लाया जाए। और एक तरह से एक इस लॉबी में और जो ये डेवलप कर रहे थे एसीडी से more complicated and competent signalling system, जिसका नाम कवच रखा इन लोगों ने उस समय, ये एक दूसरे के कॉन्फ्लिक्ट में आ गए।
हम्म।
एक चीज प्योरली हिंदुस्तानी टेक्नोलॉजी डेवलप हो रही थी और एक चीज विदेशी टेक्नोलॉजी। तो ये कॉन्फ्लिक्ट में ये पाँच छः साल तो कॉन्फ्लिक्ट ही रही। एक E T C S level two का अस्सी हज़ार करोड़ का Tender भी इशू होने वाला था।
अच्छा, कब की बात है ये?
जी हाँ, ये मेरे ख्याल से, मैं हो सकता है डेट मेरी थोड़ी गलत हो जाए, पर ये बातचीत आप समझिए 2016-17 में शुरू हुई और दो तीन साल चार साल ये च, ये चलती ही रही।
हम्म।
ख़त्म कैसे हुई कि इस बीच में कवच का ये ट्रायल भी कर लिया लोगों ने, और सिकंदराबाद एरिया में 500 किलोमीटर का तीन कंपनीज ने, 500 होगा 750 होगा मुझे याद नहीं है, डेमोन्स्ट्रेशन भी दे दिया, सिस्टम भी डेवलप हो गया, अच्छी मेहनत हुई।
हम्म।
और ये पाया गया कि ये E T C S level two से थोड़ा पीछे हो सकता है, इसमें पूरी कंटिन्यूअस मॉनिटरिंग नहीं होगी, लेकिन जितनी चाहिए सिग्नल से तीन किलोमीटर पहले इसमें भी है, और ये हमारे स्पीड्स पे जो ज़रूरत है वो बखूबी इससे पूरा होगा। E T C S level two से किसी मामले में कमज़ोर नहीं होगा। आ, ये डेमोन्स्ट्रेशन हो गया था, लेकिन अब कागज़ पे तो आप बहुत चीज़ बता सकते हैं कि इसमें ये नहीं है, E T C S level two बेहतर होगा, तो ये कॉन्फ्लिक्ट में रहा।
हम्म।
ये कॉन्फ्लिक्ट पे जो है इसमें कवच ही अब आएगा, इस पे सील लग गई जब मंत्री अभी उन्होंने ट्रायल किया।
हम्म।
ट्रायल में कोई नई बात नहीं थी, ये ट्रायल पहले भी हो चुका है, पर रेलवे मंत्री ने ट्रायल नहीं किया था, ये चेयरमैन रेलवे बोर्ड और इन लोगों ने किया था। इस बार जब मंत्री ने ट्रायल करके इसके बारे में बताया तो ये अब क्लियर हो गया कि E T C S level two का दरवाज़ा अब बंद है।
हम्म।
अब भारत में भारत की टेक्नोलॉजी की सिग्नलिंग सिस्टम आएगी।
हम्म।
और अभी तो आप 160 पे बात हुई, पहुंच ही नहीं पा रहे हो, हमारी जो स्पीड्स हैं उसके लिए सिस्टम ये बहुत अच्छा प्रूव करेगा। पर किलोमीटर इसका कॉस्ट 40 से 45 लाख है, जबकि E T C S level का लगभग लेवल टू का लगभग दो करोड़ के बराबर है।
ऑपरेशनल कॉस्ट, इंस्टॉलेशन कॉस्ट
नहीं, इंस्टॉलेशन कॉस्ट, ऑपरेशनल भी इसका सस्ता होगा उसी, वो वो तो अभी छोड़ ही दीजिए। तो आप समझ सकते हैं कि कितना आप कंट्री के लिए इसमें कितना पोटेंशियल है पैसा बचाने का।
चार गुना।
इसीलिए मैं कहता हूं कि ये Vande Bharat से बड़ी चीज़ है, बिकॉज एक तो pride of developing a signalling system
हम्म।
I doubt if even China has developed a system like this. So this will be something unique कि जापान और यूरोप, अमेरिका को भी छोड़ दीजिए कि बाहर अगर किसी कंट्री ने इस लेवल का सिग्नलिंग सिस्टम डेवलप किया है तो वो हिंदुस्तानी होगा।
और ये सरकार के जो लोग हैं, मैकेनिकल इंजीनियर्स हैं, सिग्नल इंजीनियर्स हैं।
तो जी, सिग्नल इंजीनियरिंग, इसमें मैकेनिकल का, इलेक्ट्रिकल का रोल इतना ही है कि उनका इक्विपमेंट लोकों में लगेगा, मेन तो सिग्नल।
अच्छा। अच्छा। मतलब आईआर के इंजीनियर्स ने ये डेवलप किया है।
जी बिल्कुल, कंपनीज के साथ मिलके, तीन कंपनीज अभी हैं फील्ड में, शायद और भी आए, बहुत ज़्यादा आनी भी नहीं चाहिए वरना वो खिचपिच होगी।
हम्म हम्म हम्म। तो लगभग अस्सी हजार करोड़ तो जो Tender निकलने वाला था वो बचा लिए।
आ, जी मतलब आप समझिए कि जो अस्सी हज़ार करोड़ में जो काम होना था वो बीस हज़ार करोड़ में हो जाएगा।
हम्म।
और और अभी ये तो सिर्फ कुछ सेक्शंस की बात है, पूरे अगर Indian Railways में जब कल को लगेगा तो आप तो समझ सकते हैं कितना इसमें बचत होगी।
हम्म।
और बचत से ज़्यादा जो एक मैं तो मानता हूँ जो एक प्राइड है हमारा अपना सिस्टम है उसकी बात ही अलग है।
हम्म।
क्योंकि फिर जब आप दिल्ली मुंबई दिल्ली कोलकाता कर लेंगे, जो कि उसके लिए Tender शायद आ गए हैं और जल्दी होना चाहिए, टाइमलाइन मुझे ठीक पता नहीं है पर मिनिस्टर चाहते हैं जल्दी होगा, तो आप रियली इसमें एक्सपोर्ट पोटेंशियल Vande Bharat से ज़्यादा है।
हम्म। हम्म।
वो तो सिर्फ कुछ trains की बात है, कितनी भी train आप बेचेंगे तो दो चार सौ करोड़ की बात होगी, यहाँ तो हज़ारों करोड़ का पॉसिबिलिटी है।
हम्म।
ऐसी बहुत सी कंट्रीज़ हैं जिनके पास पैसा है, Malaysia, Thailand, Turkey, Mexico, Peru, पहले इन तरह की कंट्रीज़ हैं जो पैसा दे सकती हैं। अगर उनको ये सिस्टम वन फोर्थ या वन थर्ड प्राइस में मिलेगा तो वो भी, और हमारे यहाँ सक्सेसफुली चलता होगा तो वो भी इसकी तरफ आएंगे, तो इसका एक्सपोर्ट पोटेंशियल भी बहुत अच्छा है।
हम्म।
तो मुझे तो बहुत खुशी हुई जब ये, हालांकि मुझे सिग्नलिंग के बारे में कोई ज्ञान नहीं है, ना मेरा सब्जेक्ट है, ये पहले ही बता दूं वरना कुछ गलत कह गया हूं मैं।
हम्म।
तो बात सिर्फ इतनी है कि ये हमारी अपने देश की चीज़ है और ऐसी चीज़ है जो कल को दुनिया में और जगह भी यूज़ हो सकती है, इस ये इसकी बात ही अलग है।
हम्म। तो इसलिए आपने इसको Vande Bharat से।
जी मेरा जी इसीलिए मैंने कहा कि ये उससे ज़्यादा सिग्निफिकेंट है, बड़ी चीज़ है। अब इसको ठीक से नर्चर करके करने की बात है और उम्मीद है कि ऐसा होगा और it will be a subject of great pride.
हम्म।
जी
तो और कुछ नया हो रहा है रेलवेज में? क्योंकि बहुत कुछ है जो मुझे लगता है कि, और लोगों को भी लगता ही है कि बदलना चाहिए रेलवे में।
जी।
अ, मैं आपका एक वीडियो देख रहा था जिसमें आपने पोर्टर्स की बात की थी जो कूली होते हैं।
आ, जी।
तो ऐसी छोटी छोटी बातें भी हैं मैनेजमेंट की, ध्यान रखने की, लेकिन अ, जो विजन है ट्रांसफॉर्मेशन का, जो एक ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी india का जो रेलवे होना चाहिए, उसमें आपको बड़ी और छोटी कुछ चीज़ें क्या लगती हैं जो बदलना चाहिए?
हाँ जी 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 ये अब आप चूंकि आपने दो बातें बता दी वही बता दूं मैं, और चूंकि वो हो सकती है, मैं एक मेरा भी प्रिंसिपल है हरियन जी, कि क्या होना चाहिए, क्या गलत है, इस पे हजारों लोग बोलते रहते हैं। जी, शिकवाए जुल्मत शब से कहीं बेहतर था कि अपने हिस्से की एक शमा जलाते जाते।
हम्म।
मतलब डार्कनेस को कर्स करना कि आप यहाँ भी सड़क से बाहर निकलिए, यहाँ कूड़ा पड़ा है, वहाँ सड़क टुकड़ी है, बोलने वाले बहुत लोग हैं, वो भी ठीक है, बोलना चाहिए, लेकिन ज़्यादा उस पर बोलना चाहिए जो आप आपके इन्फ्लुएंस में हैं और आप कर सकते हैं।
हम्म।
तो मैं भी इसीलिए उन बातों पे बात करूंगा जहां मैं अपनी टीम के साथ कुछ कर पाया और ये दिखा पाया कि ये ट्रांसफॉर्मेशन हो सकता है, जितना भी छोट, जितनी भी छोटी चीज़ हो। तो अब आपने पोर्टर्स की बात की, आप ये बताएं कि हमारे यहाँ अब आजकल तो स्ट्रॉली आ गई है, तो पोर्टर्स की इनकम वैसे ही आधी हो गई बेचारों की। भाई ये लाइवलीहुड का सवाल है, आपके देश के ही लोग हैं। तो रेयरली कोई आता है जो बड़े सामान के साथ आता है तो वो अपने सिर पे लादता है बगल में। अब आप देखिए एक हेल्थी पोर्टर
हम्म।
तीन टीयर सिर पे लादता है, एक इस बाह में, एक इस बाह में। बुढ़ा पोर्टर भी दो कम से कम लादता ही है ऊपर। कभी कई भाई कई बार मैंने देखा है, मैं बता रहा हूँ, मैं अपनी आंखों से देखा है, गर, गर्दन गर्दन टेढ़ी होती थी।
वो तीन भी कर लेते।
उसके बाद आप उसके साथ हैगल करते हो, उसका बनता है सौ, वो मांगता है एक सौ पचास, आप देना चाहते हो पचहत्तर। ये पैसे वालों की वाले ही करते हैं। माना भाई वो उसकी अर्निंग उसी वो उसका जीविका है। सौ की जगह अगर एक सौ पचास मांग रहा है तो भाई एक सौ पच्चीस दे दो, मैं उस झगड़े में नहीं जाऊंगा। लेकिन आप क्या इमेजिन कर सकते हैं कि आज से दस साल बाद अगर भारत एक डेवलप्ड कंट्री बनना चाहता है तो इस टाइप के सीन आपको दिखाई दे प्लेटफॉर्म पे? किसी डेवलप्ड कंट्री में ऐसा कहीं देखा जाता है? मैं तो नहीं देखा, मैंने नहीं देखा।
फिर तो एयरपोर्ट जैसा ही हो जाएगा, ट्रॉली लेके।
और क्योंकि वो आपकी कंट्री को रिफ्लेक्ट कर रहा है कि भाई आपके देश में अभी भी ये हाल है। तो तो मुझे ये अब आज की बात नहीं है, तो दो हज़ार दस की बात है जब डीआरएम था बैंगलोर में, तो मेरे मन में ये था कि ये इसको ठीक करना है मुझे। दो हज़ार पाँच में सिकंदराबाद में एडीआरएम था, तो हम लोग शौक में ऐसे ही दस ट्रॉली ले आए एयरपोर्ट वाली, और एक प्लेटफॉर्म नंबर दस जो भारत का सबसे क्लीनेस्ट प्लेटफॉर्म तब होता था, वो एक अलग किस्सा है। वो किस्सा ये था कि आप सफाई वालों के साथ उनको ऐसी ड्रेस पहनाइए कि वो एस्ट्रोनॉट जैसे लगे, और उनके साथ लगिए और उनको अपने काम में प्राइड दीजिए।
<laughs> अच्छा।
उसका फ़ायदा हुआ, वो सबसे अच्छा प्लेटफॉर्म बना। तो खैर वहाँ पे दस ट्रॉली हम लोगों ने लाके रख दी पैसेंजर्स के लिए।
हम्म।
अब वो एकदम वाहियात मॉडल था, उसमें वो कुलियों ने, पोर्टर्स, हम कुली बोलते हैं, ब्रिटिश सिखा गए हमें पोर्टर्स को, बड़ा डेरोगेटरी वर्ड है।
हम्म।
उन लोगों ने देखा कि ये तो हमारी लाइवलीहुड पे लात मार रहे हैं एडीआरएम साहब, तो दस तीन दिन के अंदर सब ट्रॉली तोड़ ताड़ के बराबर कर दी उन्होंने।
अच्छा।
अब आप उसमें कहिए कि हम आरपीएफ लगा देंगे, ये लगा देंगे, ये गलत है, क्योंकि आप साइकोलॉजी नहीं समझ रहे हैं।
हम्म।
एक आदमी की अर्निंग ऑलरेडी कम हो चुकी है, लोग ट्रॉली लेके खुद सामान लेके निकल जाते हैं, उसको तो कस्टमर नहीं मिलता, और आप आके प्लेटफॉर्म पे ट्रॉली रख दे रहे हो। एयर कंडीशन कोच से एसी सेकंड एसी फर्स्ट से कोई निकला, ट्रॉली पे रखी, सामान लेके बाहर आ गया, उसके जो सौ रुपये खर्च होते थे सामान उन्हें वो भी नहीं हुए। तो किसका भला देख रहे हो इस वक्त? तो ये मेरे समझ में आ गया कि मॉडल गलत था। फिर मैं आरडीएसओ आ गया तो मुझे मतलब नहीं था रेलवे से। जैसे ही मैं डीआरएम बना, मैंने कहा इस पे मुझे कुछ करना है। तो उन दिनों सीएसआर भी नहीं होता था कि आप, और रेलवेज के लिए अगर मान लीजिए मैंने कहा ये चार स्टेशन पे करना है बेंगलोर में, बड़े स्टेशन से सिटी, यशवंतपुर, कैंट, कृष्णराजपुरम, तो ये कुल मिला के मुझे तीन चार सौ ट्रॉलियाँ चाहिए होंगी।
हम्म।
एक एक ट्रॉली उस समय पंद्रह हज़ार की आती थी जो एयरपोर्ट पे नहीं जी, जो वो ट्रॉली है वो अब पता नहीं कितने की है, लेकिन उस समय जो हम लोगों ने पता किया वो साढ़े चौदह से साढ़े पंद्रह हज़ार में मिल रही थी।
अच्छा।
तो बड़ा खर्चा था।
हम्म।
तो खैर मेरा चूंकि गुडविल रही है कंपनीज के साथ और कुछ बैंक्स वालों को पकड़ के किसी तरह मैंने धीरे धीरे करके तीन चार सौ ट्रॉलीज अरेंज की। सबसे पहले एसबीसी में शुरुआत की। अब ट्रॉली तो अरेंज हो गई, पर मुझे सिकंदराबाद का याद था कि ये ट्रॉली कितने दिन रह जाएंगी।
हम्म।
तो इंपोर्टर्स को मैंने उनसे बात की, थ्रू किसी इंस्पेक्टर्स बात की, थ्रू ऑफिसर्स। फिर मैंने उनको अपने रूम में बुलाया, डीआरएम के रूम में। बड़े रूम होते थे डीआरएम के, तो उसमें पचास पोर्टर बैठ सकते थे। तो वो तो डिवीजन ऑफिस में ही बेचारे कभी नहीं आए थे, तो वो डीआरएम के रूम में तो उनको बैठा के मैंने चाय पिलाई उन लोगों को। मैंने कहा देखो तुम्हारी जो जीविका है वो नहीं अटैक कर रहा हूं मैं, मैं तुम्हें डिग्निटी देना चाहता हूं और तुम्हें डिग्निटी देके मुझे डिग्निटी मिलेगी। मैं चाहता हूं कि ये सब सामान तुम ही ले जाओगे और ये ट्रॉली तुम्हारी रहेगी, ट्रॉली पे लेके चलोगे, जितना पैसा आज लेते हो उतना ही लोगे, तुम्हारी अर्निंग पे एक पैसे का फर्क नहीं पड़ेगा, लेकिन आपको मिलेगी एक डिग्निटी। आप ठीक है तंदुरुस्त हो या जो हो आप उठा लेते हो, अच्छी बात है, आपकी कवायद होती है, लेकिन मुझे अच्छा नहीं लगता कि हमारे स्टेशन पे ऐसा हो। और जब आप डिग्निफाइड ढंग से सामान ले जाओगे तो मुझे भी डिग्निटी मिलेगी, भारतीय रेलवे को डिग्निटी मिलेगी। दो ऐसी मीटिंग्स की मैंने, धीरे धीरे करते उनकी समझ में आ गया कि डीआरएम जो है वो हमारे पीछे नहीं पड़ा है, वो इसका कोई पर्पस कुछ और है। ये सक्सीड हुआ। और फिर मैंने स्टेशन सुपरिंटेंडेंट्स को सबको कह दिया कि अगर मेरे स्टेशन पे कोई पोर्टर सिर पे सामान लाद के जाता दिखा तो जिम्मेदार तुम। और कभी-कभी दिखे तो मैंने उनको आड़े हाथों लिया। ये पाँच छः महीने के कवायद के बाद हेड लोड कहते थे, बंद हो गया एकदम।
अब ये रेलवे की अर्निंग से, रेलवे train चलाने से इसका कोई आ, सरोकार नहीं था। मेरे जाने के बाद धीरे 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 जैसा मैंने सुना और भी देखा भी, ये सब ख़त्म हो गया। अब ट्रॉली एक तरफ पड़ी है, कुछ टूट गई हैं, ये वो वो वापस सब वहीं पहुंच गए जहाँ थे। अब हर चीज़ में एक अच्छा ही है। आपको मैं बताऊं, एक बार मैं अभी कुछ दिन पहले बैंगलोर गया, तो फॉर अ चेंज, अब आजकल वो train में सफ़र करता नहीं हूँ मैं कभी, तो क्योंकि train में सफ़र करने का मतलब कि फिर आपको सीट कंफर्म नहीं होगी, फिर आप किसी रेलवे वाले को ही बोलोगे कि भाई कंफर्म करा दो। <laughs> तो खैर, तो मैं बैंगलोर कैंट से कहीं जा रहा था, Chennai जा रहा था शायद train से।
हम्म।
तो मैं बैंगलोर कैंट में धीरे से बिना किसी को बताया मैं उतरा अपना गाड़ी से, और मैंने पास ट्रॉली थी, एक छोटा सा सामान लेके चलने लगा, तो एक पोर्टर आया, उस उसने कहा ले ही लिया मुझसे। मैं बोलता रहा कि नहीं भाई नहीं ज़रूरत है, उसने ले लिया। मैंने कहा कि ठीक है, मेरे सौ रुपये गए जिसकी मुझे कोई ज़रूरत नहीं थी, अब क्या इससे जूझो। तो ठीक है, वो लेके चल दिया, वो मेरा डिब्बा आया वहाँ चढ़ा दिया उसने।
हम्म।
तो मैंने सौ रुपये निकाले, तो बोला नहीं साहब पैसे नहीं लेंगे आपसे। मैंने कहा क्यों? बोला कि साहब आपसे बेंगलोर स्टेशन जो चारों हैं कोई पोर्टर पैसा नहीं लेगा। तो कुछ तो अच्छा हुआ होगा तभी ऐसी। तो ये इंसिडेंट मुझे बड़ा छू गया, बड़ा अच्छा लगा मुझे। और अब वो ट्रॉली चले या ना चलें, लेकिन एक इम्पैक्ट हुआ था। अगर यही सोचिए पैन india अगर रेलवे बोर्ड ठान लेगी ये करना है, तो आप इसका इम्पैक्ट सोच सकते हैं। इसमें सीएसआर में कंपनी से आपको ट्रॉली भी मिल जाएंगी ख़रीद, आपको ट्रॉली भी खर्च नहीं पड़नी पड़ेगी, लेकिन Indian Railways की इमेज कहाँ से कहाँ पहुँच जाएगी। इस तरह की छोटी छोटी चीज़ें जो हैं बहुत सी हो सकती हैं।
छोटी मगर मोटी बात है।
हाँ, बहुत छोटी चीज़ें सुनने में आम आदमी ये कहेगा कि ये क्या पब्लिसिटी के लिए train चलाई है, आपका ये काम है क्या?
<laughs> हाँ। हम्म।
लेकिन ये एक छोटा सा मैं और एग्जांपल दे दूं, इसमें टाइम ज़्यादा नहीं लूँगा।
हम्म।
आपने देखा होगा प्लेटफॉर्म्स पे आ, पार्सल की एक बड़ी भद्दी सी ट्रॉली पे पार्सल लाद के चार आदमी ढकेलते वो हो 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 करते जाते हैं।
हाँ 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 वो दो पहियों वाली होती है।
पैसेंजर वो उनका मतलब वो बेचारे वो हाँ उसमें वो लेके जा रहे हैं, अब वो आप उसको रोक देंगे तो फिर उसको चलाने तो वो चाहता है पैसेंजर सब रास्ते से हटो।
हाँ।
अब ये कोई सीन आप किसी डेवलप्ड कंट्री के स्टेशन प्लेटफॉर्म पे आप देखेंगे कभी? सवाल ही नहीं उठता।
हम्म।
तो ये भी मेरे एक मन में था, तो वो तो 2005 में सिकंदराबाद में ही कर पाया था मैं कि आप, हमने कॉन्ट्रैक्ट दिया, रेलवे का कुछ खर्चा ज़रूर हुआ लीजिंग पे, पर सारा पार्सल बैटरी ट्रक में ही कैरी किया जाएगा, कोई मैनुअल ये इस ठेले वाली चीज़ नहीं होगी। बैटरी ट्रक में एक फ्लैग होगा, उसमें एक फ्लैशर लाइट होगी, उसमें एक अलार्म या हॉर्न होगा, और बड़ी डिग्निफाइड ढंग से, मॉडर्न ढंग से इस पार्सल कैरी किया जाएगा। वो सक्सीड हुआ वहाँ पे और बड़े मतलब
लेकिन आज भी वो पूरे पैन इंडिया तो अभी भी
नहीं, पैन इंडिया कहाँ, वो बैंक पता नहीं सिकंदराबाद में भी अब है कि नहीं। बैंगलोर में जब पहुंचा डीआरएम वहाँ भी कर दिया मैंने, वहाँ ninety, eighty to ninety percent वहाँ भी हो गया था। अब इन दोनों जगह में अब है क्या है मुझे नहीं पता, लेकिन मैंने नहीं देखा ये कहीं और। तो ये इसको इम्पोर्टेंस ही नहीं समझी गई कि ये थोड़ी हमारा काम है। पैसेंजर प्लेटफॉर्म पे आप सामान लगेज डील करते हो, एक तरफ पड़ा रहता है, कितनी डिस्कम्फर्ट होता है। लंबी लंबी train हो गई है आपकी चौबीस कोचेस की, पार्सल जहां आप उतारते हो उसके बीच से पैसेंजर्स को जाना रहता है, वो किसी तरह निकल के जाता है। तो ये सब मुद्दा इम्पोर्टेंट ही नहीं समझा जाता है।
हम्म।
आप एक बात और आपको बता दूं जो मुझे बड़ा परप्लेक्स कर रही है।
हम्म।
जापान में इन लोगों ने कहीं देखा कि ईएमयू टाइप की
हम्म।
फ्रेट train चलती है।
ईएमयू जो अपने हम्म।
हाँ, जो जैसे आप ये समझ लीजिए कि Vande Bharat टाइप की train, उसके सारे अंदर से सीट्स आप निकाल के उन, उसको आप पार्सल वैन बना दीजिए।
हम्म।
तो ये सैंक्शन हो गई, साठ सत्तर करोड़ की एक train बनेगी सोलह कोच की, और ऐसी शायद पच्चीस बननी है।
हम्म।
हो गई सैंक्शन, बन भी जाएगी।
हम्म।
अब इसका एक बेसिक मुद्दा है कि ये आप इसको लेके जाओगे कहाँ?
हम्म।
आप क्या प्लेटफॉर्म पे जाओगे? तो प्लेटफॉर्म तो वो गया फिर पैसेंजर्स के लिए, वहाँ तो सब पूरा प्लेटफॉर्म पे वो मालगाड़ी हो जाएगी, मालगाड़ी माल हैंडल करने की जगह हो जाएगी।
बिल्कुल।
और अगर वो इस, इसमें नहीं ले जाओगे तो क्या गुड शेड में ले जाओगे? मुझे क्लैरिटी नहीं है कहाँ ले जाएंगे, मैं समझ में नहीं आया। दूसरा, क्यों करना चाहते हो कि आप बहुत फास्ट पहुंचाओगे
हम्म।
पेरिशेबल सामान, एफएमसीजी और रेफ्रिजरेटेड वैन लगाओगे जी, तो ये आप ले जाओगे तो लोग आ जाएंगे आपके पास।
उसका बजट में भी आया था कुछ।
तो ये एक भूल रहे हैं कि आप कर लोगे आ जाएंगे लोग, लेकिन फिर भी स्टेशन से जहाँ जाना है और स्टेशन वो फ्रेट फॉरवर्डर्स के साथ आपकी बातचीत अच्छी होगी, जो इतना हैंडल करे वो कितनी हुई है मुझे नहीं पता।
हम्म। हम्म।
और अगर यही इरादा था तो मुझे ये कोई बताए कि पुरानी आईसीएफ की कोच आप ले लीजिए सोलह या बीस जितने की आपको चलानी है पुरानी, और उसको पूरा आप अगर जो अगर पार्सल वन एग्जिस्टिंग नहीं लेनी है तो आप कोच ले लीजिए, अंदर की सीट्स वगैरह सब हटा के उसको बना लीजिए और उसमें दो पुराने लोको लगा दीजिए।
हम्म।
तो आपका जो एसेट यूटिलाइजेशन तो होगा और आपका खर्चा अगर नया होगा भी तो पाँच करोड़ हो जाएगा, दस करोड़ हो जाएगा।
सही बात है।
साठ सत्तर करोड़ में आप ये बना रहे हैं, और वो जो काम करेगी अगर दो लोग को आपने लगा दिया तो वो, वो तो उसी स्पीड में लेके आएगी। तो मेरे समझ में नहीं आएगी ये क्यों हो रहा है।
और मुझे कोई बता भी नहीं पाया। मैंने कुछ लोगों से पूछा कि भाई फिलॉसफी क्या है, तो लोगों ने कहा साहब जापान में ऐसी चलती है। <laughs> तो, तो ये मेरी समझ में नहीं आया कैसे होगा।
<laughs> लॉजिक अच्छा है।
अब कोई इसमें चीज़ है जो मुझे नहीं दिख रही है तो बात अलग है, मैं कोई हर चीज़ तो नहीं जानता।
हम्म।
पर आपने नए डेवलपमेंट की बात की तो ये दो तीन चीज़ मेरे नज़र में आई, मैंने बताई आपको।
बहुत सुंदर चर्चा सर। अभी शायद आपको जाना भी है, साढ़े ग्यारह मेरे ख्याल से होने वाले हैं।
हाँ, मुझे जाना, मैं आपसे बात करने में भूल गया कि मुझे जाना भी है। <laughs>
<laughs> तो ऐसे ही आप आते रहें और हम ऐसे ही चर्चा करते रहें रेलवे के बारे में।
जी।
अगली बार आएंगे तो कुछ आपके जो शेरों के प्रति जो प्रेम है <laughs> उस पे भी चर्चा करेंगे।
<laughs> जी जी जी,
बहुत बहुत धन्यवाद सर, बहुत अच्छा लगा आपसे फिर से मिलके।
मुझे भी बहुत अच्छा लगा आपसे बात करके। नमस्कार, Thank you.
Thank you sir, thank you.